Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. जैसा कि आपको पता है रेडिएशन फिजिक्स में अपना टॉपिक चल रहा था Electricity and Magnetism. तो जैसा कि आपको टॉपिक के नाम में पता चल रहा है कि यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक Electricity है और एक Magnetism है, ठीक है। अब तक अपन ने जितने भी टॉपिक पढ़े थे वो सारे के सारे अपने रिलेटेड थे Electricity से, ठीक है। अपन ने चार्ज से स्टार्ट किया था, ठीक है। चार्ज से स्टार्ट करके अपन इलेक्ट्रिक करंट पे गए थे, प्रतिरोध पे आए थे, रेजिस्टेंस पे आए थे और फिर लास्ट में हमने heating effect of electric current पढ़ा था। That means वो जितने भी टॉपिक थे वो सारे के सारे आपके Electricity से रिलेटेड थे। Magnetism का हमने वहाँ पे कहीं भी जिक्र नहीं किया। अब जैसा कि आपका टॉपिक में नाम है तो ऑब्वियस सी बात है कि अपने को Magnetism के बारे में भी पढ़ना है यहाँ पे, ठीक है। तो आज का जो अपना लेक्चर है वो आपका Magnetism के बारे में होगा। That means कि Electricity के बारे में जो अपने को पढ़ना था वो अपन ने पीछे के लेक्चर्स के अंदर पढ़ लिया। आज हम Magnetism के बारे में पढ़ेंगे और Magnetism से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है, आगे का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम पीछे के टॉपिक का एक शॉर्ट रिवीजन करते हैं। तो लास्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो लास्ट लेक्चर में हमने मेनली दो टॉपिक डिस्कस किए थे। एक था वहाँ पे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी, और दूसरा वहाँ पे था आपका heating effect of electric current. सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने रेजिस्टेंस पढ़ा था, प्रतिरोध। प्रतिरोध होता है क्या है, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को जो ओपोज करता है वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, प्रतिरोध कहलाती है, ठीक है। और वो डिवाइस क्या कहलाता है, रजिस्टर कहलाता है, ठीक है। और वेरिएबल रेजिस्टेंट या फिर वेरिएबल रेजिस्टेंस की डिवाइस जो होती है उसको आप रियोस्टेट बोलते हो। स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी के अंदर हमने ये पढ़ा था कि आपका रेजिस्टेंस किन किन डायमेंशंस पे या किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो वहाँ पे अपन ने ये चीज़ देखी थी कि रेजिस्टेंस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के, ठीक है। और वहाँ पे अपने पास एक कांस्टेंट आया था रो, ठीक है, और रो को अपने बोला था स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और resistivity. Now we will discuss about the heating effect of the electric current. अब अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं heating effect of electric current की। जैसा कि आपको पता है जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है या फिर इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन अपने क्या लिखी थी कि फ्लो ऑफ चार्ज, ठीक है, flow of charge per unit time is known as electric current. That means charge का वहाँ पे फ्लो होता है, इसी वजह से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है, ठीक है। अब अगर चार्ज का फ्लो होगा तो ऑब्वियस सी बात है चार्ज्ड पार्टिकल्स का फ्लो होगा, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स, ठीक है।
जब ये इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं तो ये क्या करते हैं, एक दूसरे से टकरा जाते हैं, दूसरे एटम से टकरा जाते हैं। तो उस वक्त क्या होता है, इनकी काइनेटिक एनर्जी हीट एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और जो आपका कंडक्टर होता है वो वहाँ पे कुछ टेम्परेचर गेन करता है और इसी को अपन क्या बोलते हैं, heating effect of electric current बोलते हैं। जो प्रैक्टिकली आप लोग देखते हो, जब भी किसी भी कंडक्टर में से करंट निकलता है या फिर करंट फ्लो होता है तो वो कंडक्टर आपका गर्म हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे अपन ने जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग भी पढ़ा था, उसमें हमने ये समझा था कि जो आपका ये heating effect of electric current है ये किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो वहाँ से अपने पास एक फॉर्मूला आया था, H is equal to I square R T, that means square of current flow के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, ठीक है, और रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और टाइम दैट मीन्स कितने टाइम के लिए करंट फ्लो हो रहा है उसके भी आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इन तीजों, तीनों चीज़ों के क्या होता है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, वो भी क्या, हीटिंग इफेक्ट, दैट मीन्स कितनी हीट आपकी वहाँ से निकलेगी, एमिट होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने इलेक्ट्रिक करंट के अंदर डिस्कस की थी। आज का अपना टॉपिक है magnetism. Now today we will discuss about the magnetism. अब यहाँ पे Magnetism की बात करेंगे तो एक चीज़ आपको पहले ही बता दूँ मैं कि आप लोगों ने जो चीज़ें Electricity में पढ़ी थी, ठीक है, चार्ज, फिर ठीक है, चार्ज्ड पार्टिकल के अंदर आपके आए थे इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, देन आपने कूलम्ब्स का इनवर्स लॉ पढ़ा, वहाँ पे आपने इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स के बारे में पढ़ा था, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पे भी कुछ चीज़ें सेम होने वाली हैं यहाँ पे, ठीक है। That means for example magnetic lines of force, magnetic field, magnetic strength, जैसा कि आपने वहाँ पे इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ पढ़ा था, इंटेंसिटी पढ़ी थी, कूलम्ब्स का इनवर्स स्क्वायर लो, यहाँ पे भी आपका कूलम्ब्स का इनवर्स। तो उन चीज़ों को अगर आप Electricity से रिलेट करके चलोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएंगी और जल्दी समझ में आएंगी, ठीक है। अदरवाइज आप पे डिपेंड करता है कि आप इनको किस तरीके से समझते हो, ठीक है। A substance which set itself in the north south direction when it is freely suspended is called magnet. जैसा कि आपको Magnetism समझाने से पहले यहाँ पे मैग्नेट के बारे में बताया गया है, चुंबक के बारे में बताया गया है कि चुंबक क्या होती है। अब चुंबक की बात करें तो कोई भी ऐसा पदार्थ, ठीक है, जिसको आप फ्रीली सस्पेंड करते हो, दैट मीन्स जब आप उसको फ्रीली किसी धागे के थ्रू बांध के लटका देते हो तो क्या होता है कि वो खुद को नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन के अंदर स्टेबल कर ले। दैट मीन्स उसका एक पार्ट तो नॉर्थ डायरेक्शन में चला जाए और दूसरा पार्ट साउथ डायरेक्शन की ओर चला जाए। तो वो डिवाइस कौन सी डिवाइस कहलाती है या फिर वो सब्सटेंस क्या कहलाता है, मैग्नेट कहलाता है, चुंबक कहलाता है, ठीक है। और जिस प्रॉपर्टी के कारण, दैट मीन्स जिस गुण के कारण ये सब हुआ, वो गुण क्या कहलाता है, Magnetism कहलाता है। A magnet possesses a property magnetism by which it attracts iron filings.
दैट मीन्स कि मैग्नेट के अंदर एक प्रॉपर्टी पाई जाती है, एक गुण पाया जाता है, एक विशेष गुण पाया जाता है, जिसके कारण वो क्या करता है, आयरन के फीलिंग्स, दैट मीन्स आयरन के जो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं उनको अट्रैक्ट करता है। तो ये जो उसका गुण है, ये प्रॉपर्टी है, यही क्या कहलाती है, Magnetism कहलाती है। या तो ये प्रॉपर्टी, दैट मीन्स मैग्नेट की यह प्रॉपर्टी जिससे वो क्या करे, दूसरी जो आपकी मेटेलिक ऑब्जेक्ट्स हैं उनको वो क्या कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है, तो वो प्रॉपर्टी भी क्या कहलाएगी, Magnetism कहलाएगी। और या फिर मैग्नेट की वह प्रॉपर्टी जिसके कारण वो खुद को नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन के अंदर स्टेबल कर ले, वो प्रॉपर्टी भी Magnetism कहलाएगी। This magnetic property is due to the motion of the charge particle. अब अपन बात करते हैं कि ये जो मैग्नेट है, मैग्नेट के अंदर जो ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आई, जिसको हमने Magnetism नाम दिया, जिसके कारण वो आयरन के छोटे-छोटे पार्टिकल्स को अट्रैक्ट कर रही है, ठीक है, और जिसके कारण आपकी मैग्नेट क्या करती है, खुद को नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन के अंदर स्टेबल कर लेती है जब आप उसको फ्रीली सस्पेंड करते हो, दैट मीन्स फ्रीली धागे से बांधते हो, ठीक है। तो ये जो प्रॉपर्टी आई है ये प्रोड्यूस कैसे होती है किसी भी एटम्स के अंदर? ऑब्वियसली बात है मैग्नेट है, मैग्नेट भी एक प्रकार से मटेरियल है और मटेरियल के अंदर क्या मिलेंगे आपको, एटम्स मिलेंगे, मॉलिक्यूल्स मिलेंगे, और एटम्स होंगे तो वहाँ पे न्यूक्लियस होगा, इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं कि ये प्रॉपर्टी आई तो आई कैसे, ये दैट मीन्स प्रोड्यूस कैसे होती है। As we know, sorry, this magnetic property is due to the motion of the charged particle. That means कि जो एटम के अंदर जो भी चार्ज्ड पार्टिकल होते हैं उनमें क्या होता है, मोशन होता रहता है, और उस मोशन के कारण ये प्रॉपर्टी प्रोड्यूस होती है। अब कैसे होती है ये अभी अपन देखते हैं। As we know, atom consist of positively charged nucleus and negatively charged electron. जैसा कि आपको पता है ये सब चीज़ें तो, कि जो आपका एटम होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो तो पॉजिटिवली चार्ज होता है, और जो आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं। तो दैट मीन्स जो ऊपर वाली लाइन में हमने बात की कि चार्ज्ड पार्टिकल के मोशन के कारण ये प्रॉपर्टी आती है, तो यहाँ पे चार्ज्ड पार्टिकल का मोशन दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की बात हो रही है। दैट मीन्स न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स पाए जाते हैं जिसके कारण न्यूक्लियस का चार्ज पॉजिटिव होता है और नेगेटिवली चार्ज आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ऑब्वियसली बात है एटम के अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन में से किसी एक का या फिर दोनों का क्या हो रहा है, मोशन हो रहा है, जिसके कारण क्या हो रही है, पूरे एटम के अंदर यह एक प्रॉपर्टी प्रोड्यूस होती है, और ये प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कहलाती है, Magnetism कहलाती है, जिसके कारण आपकी मैग्नेट या फिर कोई भी सब्सटेंस आयरन फिलिंग्स को अट्रैक्ट करता है, या फिर जब आप उस सब्सटेंस को फ्रीली सस्पेंड करते हो, दैट मीन्स किसी भी धागे से फ्रीली लटकाते हो, तो वो नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में खुद को स्टेबल कर लेता है।
These electrons revolve around the nucleus and also spin about their own axis. जैसा कि आपने इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट के बारे में पढ़ा है कि जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, वो न्यूक्लियस के चारों तरफ ऑर्बिट के अंदर क्या करते रहते हैं, रोटेशन करते रहते हैं। जैसा कि आपका सोलर सिस्टम होता है, ठीक है, सोलर सिस्टम के अंदर आपके जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। उसी तरीके से आपके एटम के अंदर न्यूक्लियस जो होता है, न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स होते हैं, न्यूक्लियस के चारों तरफ ऑर्बिट्स पाई जाती हैं और उन, उन ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते रहते हैं। यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो चक्कर लगाते हैं, ये दो प्रकार के चक्कर लगाते हैं, दो प्रकार के मूवमेंट करते हैं। एक तो कि ऑर्बिट के ऊपर राउंड लगाते हैं, दूसरा ये ऑर्बिट पे जब राउंड लगाते हैं तो उस वक्त ये खुद की एक्सिस पे भी घूमते हैं। दैट मीन्स फॉर एग्जांपल जैसा आप सोलर सिस्टम से रिलेट कर सकते हो कि आपकी जो अर्थ है, ठीक है, वो सन के चारों तरफ भी चक्कर लगाती है और खुद की एक्सिस पे भी चक्कर लगाती है। ऐसा ही सेम कंडीशन आपके इलेक्ट्रॉन्स के अंदर पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन में दो मोशन हो गए, एक तो मोशन जो वो खुद की एक्सिस पे कर रहा है और एक मोशन जो वो ऑर्बिट पे कर रहा है, ठीक है। Both the orbital and spin motion of the electron constitute a tiny current loop which in turn produces magnetism. होता क्या है कि ये जो दो मोशन है, सबसे पहले इनकी बात कर लेते हैं। जो मोशन वो एक्सिस पे कर रहा है उसको तो बोलते हैं स्पिन मोशन, ठीक है, और जो वो ऑर्बिट पे जो इलेक्ट्रॉन मोशन कर रहा है उसको बोलते हैं ऑर्बिटल मोशन। तो ये दोनों मोशन मिलके क्या करते हैं, both the orbital and spin motion of the electron, electron के ये दोनों मोशन मिलके करते हैं constitute a tiny current loop, एक करंट का छोटा सा लूप बनाते हैं। और ये जो करंट का लूप होता है यह क्या करता है, Magnetism को प्रोड्यूस करता है। आया समझ में Magnetism कैसे प्रोड्यूस होता है? दैट मीन्स कि जो आपका न्यूक्लियस है उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स के पास दो प्रकार के मोशन होते हैं, एक होता है ऑर्बिटल मोशन और एक होता है स्पिन मोशन। ऑर्बिटल मोशन जो वो ऑर्बिट पे चक्कर लगा रहा है उसको तो बोलते हैं ऑर्बिटल मोशन, और जो वो खुद की एक्सिस पे जो चक्कर लगा रहा है, जो राउंड लगा रहा है, उसको बोलते हैं अपन स्पिन मोशन। इन दोनों मोशंस के कारण क्या होता है कि आपका जो चार्ज पार्टिकल, दैट मीन्स यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करता है, छोटा सा एक करंट लूप प्रोड्यूस होता है वहाँ पे, दैट मीन्स करंट प्रोड्यूस होता है। और इसी करंट के कारण वहाँ पे क्या होती है, एक प्रॉपर्टी प्रोड्यूस होती है जिसे हम बोलते हैं Magnetism, ठीक है। और Magnetism के कारण ही वो आयरन फीलिंग्स वगैरह को अट्रैक्ट करता है, वो ऑब्जेक्ट अट्रैक्ट करती है और उसके अंदर Magnetism की प्रॉपर्टी आती है। अब अपन बात करते हैं मैग्नेट के एग्जाम्पल की। The compass needle used in the ships and aircrafts are the example of magnet. That means कि जो आपकी एयरक्राफ्ट्स और शिप्स होती हैं उसके अंदर जो आप कंपास नीडल काम में लेते हो वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है आपके मैग्नेट का। इसके अलावा और भी एग्जाम्पल होते हैं, एक आपने नाम सुना होगा बार मैग्नेट।
ठीक है। प्रैक्टिकल लैब्स फिजिक्स वगैरह के अंदर देखा होगा बार मैग्नेट। अभी आपको डायग्राम में दिखा देता हूँ मैं कि बार मैग्नेट क्या होती है। यहाँ पे आप दो देख रहे हो, देखो ये जो रेड और ब्लू और एक जो रेड और ब्लैक कलर के अंदर रखी हुई है, एन और एस जिन पे लिखा हुआ है, ये बार मैग्नेट्स हैं। एन मीन्स ये इसका नॉर्थ पोल है और एन मीन्स एस मीन्स ये इसका साउथ पोल है, ठीक है। और अभी जहाँ पे जब अपन बात कर रहे थे कि Magnetism प्रोड्यूस कहता कैसे होता है, तो वहाँ पे अपन ने दो मोशन की बात की थी, ऑर्बिटल और स्पिन, ठीक है। तो वो भी आप ऊपर डायग्राम में देख सकते हो कि न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स किस तरीके से चक्कर लगाते हैं। जो ऑर्बिटल मोशन होता है उसके कारण वहाँ पे ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम प्रोड्यूस होता है, ठीक है। और यहाँ पे जब वो स्पिन जो खुद की एक्सिस पे लगाते हैं उस उसके कारण वहाँ पे स्पिन एंगुलर मोमेंटम प्रोड्यूस होता है। और ये जो दोनों मोमेंटम होते हैं, ठीक है, इन्हीं के कारण पूरे एटम के अंदर Magnetism की प्रॉपर्टी प्रोड्यूस होती है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि मैग्नेट के अंदर कितने पोल होते हैं। जैसा कि आपने पहले पता तो कर लिया, मैग्नेट देख ली, आपको पता चल गया, फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। A magnet possesses two poles, namely north pole and south pole. Magnet के अंदर दो पोल पाए जाते हैं, ठीक है। एक का नाम होता है नॉर्थ पोल, एक का नाम होता है साउथ पोल। मैग्नेट की एक प्रॉपर्टी के बारे में आपको आज अच्छे से बता देता हूँ कि जब भी आप फॉर एग्जांपल जो आपकी बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट के अंदर आपने एक तरफ नॉर्थ पोल देखा और एक तरफ साउथ पोल देखा, तो अगर आप चाहोगे कि जैसे अगर अपन बार को या फिर सॉरी बार मैग्नेट को बीच में से कट कर देते हैं तो नॉर्थ पोल अलग हो जाएगा और साउथ पोल अलग हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। कभी भी सिंगल पोल की मैग्नेट एग्जिस्ट नहीं करती है। दैट मीन्स सिंगल पोल कभी एग्जिस्ट करता ही नहीं है। जैसे ही आप इसको डिवाइड करोगे नए दो पोल और क्रिएट हो जाएंगे वहाँ पे। दैट मीन्स दो अलग-अलग बार मैग्नेट कन्वर्ट हो जाएंगी, आपके पास दो बार मैग्नेट आपको मिल जाएंगी। आप उसके जितने टुकड़े करोगे आपको उतनी बार मैग्नेट मिलेंगी, उतने नए पोल वहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है। ये मैग्नेट की प्रॉपर्टी होती है। दैट मीन्स वहाँ पे सिंगल पोल कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है। The term pole refers at the end of the magnet in which the entire magnetism appears to be the concentrated. अब अपन पोल की बात करें कि पोल क्या होता है, तो पोल होता है refer the end of the magnet. Magnet का जो एंड का जो हिस्सा होता है, ठीक है, किनारा जो होता है, वो किससे रेफर किया जाता है, पोल से रेफर किया जाता है, मतलब उसे पोल कहा जाता है, ठीक है। इन विच, जिसमें द एंटायर Magnetism, मतलब जो आपका टोटल जो Magnetism है उस मैग्नेट का जो भी Magnetism है पूरा, वो वहाँ पे कंसंट्रेटेड पाया जाता है। दैट मीन्स सबसे ज़्यादा पाया जाता है।
बात ये हुई कि आपके मैग्नेट में दो पोल होते हैं। अब मैग्नेट के जो जो दो किनारे हैं, ठीक है, वो दो पोल हो गए और उन दो पोल्स पे पूरी मैग्नेट का Magnetism सबसे ज़्यादा पाया जाएगा। अब जैसा कि आपके वहाँ पे क्या था Electricity के अंदर, उससे अब रिलेट करें, वहाँ पे आपके पास चार्ज था, ठीक है, चार्ज में प्रॉपर्टी थी, इलेक्ट्रॉन्स थे, इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टी थी चार्ज की, ठीक है, और उनके पास क्या होते थे, दो चार्ज थे, एक पॉजिटिव और नेगेटिव। यहाँ पे मैग्नेट है, मैग्नेट के पास प्रॉपर्टी है Magnetism, ठीक है, और यहाँ पे मैग्नेट में दो पोल पाए जाते हैं, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। अब जैसा कि वहाँ पे होता था कि जो आपके सेम चार्ज होते थे वो एक दूसरे को रिपेल करते थे और डिफरेंट चार्ज एक दूसरे को अट्रैक्ट करते थे, ऐसा ही यहाँ पे आपको मिलेगा same. That means same pole एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे और डिफरेंट पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। As in the case of electric charges, जैसा कि आपने इलेक्ट्रिक चार्जेस में पढ़ा, here also वैसा भी यहाँ पे भी वैसा ही होता है। Like poles repel each other, same जो पोल होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, and unlike poles attract each other, और अनलाइक पोल क्या करेंगे, एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। अब वहाँ पे आपके पास क्या था, चार्ज था इलेक्ट्रिक, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास आता है मैग्नेट, ठीक है, और मैग्नेट के पास आती है Magnetism की प्रॉपर्टी, ठीक है। वहाँ पे आपके पास क्या था कि जो चार्ज था, चार्ज के चारों तरफ की जो जगह थी जहाँ पे दूसरा चार्ज अगर आप लेके आते हो और वो क्या करे, फोर्स को फील करे, उसको आपने क्या बोला था, इलेक्ट्रिक फील्ड बोला था। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे भी जो आपका एक पोल है, सिंगल पोल है, उसके पास जब आप दूसरा पोल लेके आओगे तो अगर वो दूसरा पोल फोर्स फील करा, that means वो एरिया क्या कहलाएगा, मैग्नेटिक फील्ड कहलाएगा। The space around a magnetic pole in which the another pole experience a force is called the magnetic field. Same definition है यहाँ पे, that means कि एक पोल उसके चारों तरफ की वो जगह जहाँ पे दूसरा पोल क्या करे, कोई भी फोर्स एक्सपीरियंस करे, वो जगह क्या कहलाती है, वो क्षेत्र क्या कहलाता है, वो रीजन क्या कहलाता है, मैग्नेटिक फील्ड कहलाता है, ठीक है। A magnet can induce magnetism on another object like iron, steel और निकल एटसेट्रा, ठीक है। वहाँ पे भी आपके पास क्या था, एक चार्ज्ड बॉडी थी और एक अनचार्ज्ड बॉडी थी, और आपने उसको क्या किया था, चार्ज्ड बॉडी से अनचार्ज्ड बॉडी को चार्ज कर दिया था, जिसको इस पूरी प्रोसेस को, इस पूरे घटनाक्रम को आपने नाम दिया था इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। ऐसा यहाँ पे भी होता है, आपके पास एक न्यूट्रल ऑब्जेक्ट है, उदासीन है, और एक आपके पास मैग्नेटाइज्ड है, that means magnet है। आप उसकी सहायता से क्या कर सकते हो, उस दूसरी ऑब्जेक्ट को भी मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। इस प्रोसेस को यहाँ पे कहा जाता है magnetic induction. A magnet can induce magnetism on another, एक मैग्नेट दूसरी ऑब्जेक्ट्स पे भी Magnetism ला सकती है, प्रोड्यूस कर सकती है, जैसे कि आयरन, स्टील और निकल, इन जैसी वस्तुओं पर या फिर इन जैसी धातुओं पे, ठीक है।
As a result these objects are attracted by magnet, this property is known as magnetic ind. जैसे ही वो मैग्नेटिज्म में कन्वर्ट हो जाएंगे तो क्या होगा कि वो जो आपकी ऑब्जेक्ट थी, फॉर एग्जांपल जो आयरन स्टील निकलता है जिसको आपने मैग्नेट में कन्वर्ट किया, फिर जिसके अंदर Magnetism की प्रॉपर्टी आपने इंड्यूस की, वो ऑब्जेक्ट सब क्या करेंगे, आयरन फिलिंग्स को अट्रैक्ट करने लग जाएंगी। और ये जो पूरी प्रॉपर्टी है, फिर ये जो पूरा फिनोमिना है जिसके कारण आपने क्या किया, नॉर्मल ऑब्जेक्ट्स को, नॉर्मल मेटल्स को भी मैग्नेट के अंदर कन्वर्ट कर दिया, ये क्या कहलाता है, मैग्नेटिक इंडक्शन कहलाता है। तो जैसा कि आप Electricity से कंपेयर करके चलते हो, वहाँ पे पास होता है आपका इलेक्ट्रॉन, देन यहाँ पे आपके पास, ठीक है, चार्ज, चार्ज के बाद में इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड के बाद में वहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन था। वैसा ही यहाँ पे आपके पास Magnetism है, मैग्नेट है, मैग्नेटिक फील्ड है और मैग्नेटिक इंडक्शन है, ठीक है। अगर आप इनको रिलेट करके चलोगे तो आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। Now we will discuss about the magnetic lines of the force, ठीक है। जैसा अपन ने वहाँ पे पढ़ा था, वहाँ पे अपने पास क्या थी, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स थी, ठीक है। यहाँ पे अपने पास होंगी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स। अब इन दोनों के भी, इन दोनों को भी आप रिलेट करने की कोशिश करना, सारी चीज़ें आपको सेम मिलेंगी, ठीक है। Magnetic lines of force. As in the case of electricity, lines of force concept can be introduced in Magnetism also. इन्होंने पहले बता दिया आपको कि जो कॉन्सेप्ट आपने Electricity में पढ़ा है लाइंस ऑफ फोर्स का, वही कंसेप्ट आपका Magnetism में लगने वाला है। दैट मीन्स प्रॉपर्टीज उनकी यही होने वाली हैं, ठीक है। अब वहाँ पे क्या था, सबसे पहले अपन डेफिनेशन की बात करें तो वहाँ पे जो आपके इलेक्ट्रिक फील्ड था उसको रिप्रेजेंट करने के लिए जो इमेजनरी लाइंस आपने बनाई थी वही क्या कहलाती है, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स कहलाती है। अब यहाँ पे क्षेत्र कौन सा है आपका, मैग्नेटिक है, चुंबकीय है। दैट मीन्स कि मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए जो भी इमेजनरी लाइंस होंगी वो क्या कहलाएंगी आपकी, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स कहलाती हैं, ठीक है। The magnetic lines of force are the imaginary lines which represent the magnetic field. That means कि मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स काल्पनिक रेखाएं होती हैं, इमेजनरी लाइंस होती हैं, जो क्या कर रही हैं, मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रही हैं, चुंबकीय क्षेत्र को दर्शा रही हैं, ठीक है। It is drawn in such a way that the tangent drawn to it at any point give the direction of the magnetic field at that point. जैसा कि वहाँ पे होता था, आप किसी भी रेखा पे अगर टेंजेंट ड्रॉ करते हो, दैट मीन्स स्पर्श रेखा अगर खींचते हो, तो वो स्पर्श रेखा उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड, विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन को डिनोट करती है। उसी प्रकार यहाँ पे भी जैसे ही आप किसी भी मैग्नेटिक फील्ड या, या सॉरी किसी भी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे, दैट मीन्स स्पर्श रेखा करोगे, तो वो स्पर्श रेखा वहाँ पे या फिर उस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को दर्शाएगी। ठीक है, सिंपल सा है, कुछ नहीं है कि जो आपकी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, आप उन लाइंस के ऊपर किसी भी पॉइंट पे अगर टेंजेंट ड्रॉ करते हो तब वह टेंजेंट उस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को दर्शाती है, चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन को बताती है। ठीक है, अब जैसा कि आप डायग्राम के थ्रू समझ सकते हो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बनाई जाती हैं, कैसे दर्शाई जाती हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या करती हैं, नॉर्थ पोल से चलती हैं और साउथ पोल पे ख़त्म होती हैं। That means north to south चलती हैं, बट ये डायरेक्शन इनकी कहाँ होती है, मैग्नेट के बाहर होती है। ठीक है, मैग्नेट के अंदर इसका क्या होता है, वाइस वर्सा, that means इसका विपरीत। मैग्नेट के अंदर ये लाइंस साउथ पोल से चलेंगी और नॉर्थ पोल पे ख़त्म होंगी। ऐसा इलेक्ट्रिक चार्ज में नहीं होता है। इलेक्ट्रिक चार्ज में केवल और केवल ये लाइंस आप बाहरी जो एरिया होता है उसी में दर्शा सकते हो, अंदर नहीं दर्शा सकते। बट मैग्नेट के अंदर भी Magnetism पाया जाता है। इसी रीजन से क्या होता है कि जब आप मैग्नेट को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हो तो वहाँ पे दो नए पोल और बन जाते हैं। मैग्नेट के अंदर ये लाइंस साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं और मैग्नेट के बाहर ये लाइंस नॉर्थ पोल से चल के साउथ पोल में जाती हैं। और इस तरीके से इन लाइनों को अपन रिप्रेजेंट करते हैं, दर्शाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हो। ठीक है, अब इनकी कुछ और प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं अपन जल्दी से। They start from north pole and ends in the south pole, outside the magnet and inside the magnet vice versa. जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, डायग्राम के थ्रू समझाया कि ये नॉर्थ पोल से स्टार्ट होती है और साउथ पोल पे ख़त्म होती है। ये इनकी डायरेक्शन होती है मैग्नेट के बाहर और मैग्नेट के अंदर इनकी डायरेक्शन विपरीत हो जाती है, वाइस वर्सा हो जाता है। That means अब इनकी डायरेक्शन साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ हो जाएगी। In a uniform magnetic field the lines of force are parallel and in non uniform magnetic field these lines are curved. अगर अपन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाएँगे तब तो आप पैरेलल लाइन से दर्शाते हो, वो आप यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाते हो, और जो नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होता है उसको दर्शाने के लिए आप कर्व्ड लाइंस का यूज़ करते हो। ठीक है, ये सब चीज़ें जब आप आगे डेरिवेशन करते हो तब काम आती है कि कहाँ पे आपका नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, कहाँ पे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। तो इन सबको रिप्रेजेंट करने के लिए होता है। वहाँ पे भी था आपके पास कि जो आपका यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होता है उसको दर्शाने के लिए आपके पैरेलल लाइंस काम में आती हैं और नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दर्शाने के लिए कर्व्ड लाइंस आती हैं। या फिर अपन ऐसे भी कह सकते हैं कि parallel lines uniform magnetic field को रिप्रेजेंट करती हैं और curved lines non uniform electric field को या फिर नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं।
Magnetic lines of force never intersect each other. जैसा कि इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स में था कि वो एक दूसरे को कभी नहीं इंटरसेक्ट करती हैं, यहाँ पे भी सेम होता है कि magnetic lines of force never intersect each other, वो भी एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। इनका रीज़न एक ही है जो वहाँ पे अपन ने पढ़ा था कि जब दो लाइनें एक दूसरे को कट करेंगे तो वहाँ पे जहाँ पे वो कट करेंगे जो पॉइंट होगा उस पॉइंट पे जब आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो आपको पास दो टेंजेंट मिलती हैं, दो स्पर्श रेखाएँ वहाँ पे आप खींच सकते हो, ठीक है। अगर वहाँ पे आप दो स्पर्श रेखाएँ ड्रॉ करोगे तो उससे क्या होगा, एक ही पॉइंट पे आपके पास दो अलग-अलग डायरेक्शन मिलेगी, ठीक है। Electricity के अंदर अपन बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन मिलेगी और Magnetism की बात करें तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन मिलेगी। जैसा कि आपको पता है एक पॉइंट पे दो डायरेक्शन कभी भी नहीं हो सकती, इस वजह से मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस भी कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं और इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इंटेंसिटी की और स्ट्रेंथ की। वहाँ पे भी अपन ने पढ़ी थी इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ठीक है। यहाँ पे भी अपन बात करेंगे पोल स्ट्रेंथ की, ठीक है। रिलेट करें यहाँ से और वहाँ से तो क्या था कि जो आपका चार्ज था, चार्ज के जो चारों तरफ की जगह होती है उसको आप इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हो। बट किसी भी अगर एक सिंपल पॉइंट पे या फिर एक फिक्स्ड पॉइंट पे आपको निकला, निकालना हो कि यहाँ पे कितना इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो क्या कहलाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ कहलाता है। सेम यहाँ पे होगा, पोल के चारों तरफ की जो जगह है, that means magnet के चारों तरफ की जो जगह है वो मैग्नेटिक फील्ड कहलाती है, ठीक है। अब उस फील्ड में जब आप दूसरा पोल लेके आते हो तो वो पोल कितना फोर्स एक्सपीरियंस करता है, वो क्या कहलाता है, पोल स्ट्रेंथ कहलाता है, ठीक है। It is defined as the strength of pole which when kept at a distance of 1 meter from a equal and similar pole in vacuum repels it with a force of 10 to the power minus 17 newton. यहाँ पे क्या होता है कि ये चीज़ें कुछ फिक्स होती हैं, that means कि आपका जो अपन पोल स्ट्रेंथ को डिफाइन कर सकते हैं, आप दो सिमिलर पोल लेके चलो, ठीक है, मतलब दो सेम पोल, ठीक है, आपने दोनों पोल्स को एक मीटर की दूरी पे वैक्यूम के अंदर रख दिया, vacuum that means no air, ठीक है। आपने ऐसा जगह जो वहाँ वैक्यूम है वहाँ पे जब आप उन दोनों पोल्स को रखते हो तो उन पोल्स के बीच में कितना फोर्स लगता है, ten to the power minus seventeen newton force का लगता है। वो भी किसका, रिपल्सन का। रिपल्सन का क्यों लगेगा, क्योंकि दोनों पोल आपने क्या लिए यहाँ पे सिमिलर लिए हैं, इक्वल लिए। तो ये जो फोर्स है यही क्या कहलाता है, पोल स्ट्रेंथ कहलाती है। That means वो जिस फोर्स से उसको रिपेल कर रहा है वो फोर्स से क्या कहला रहा है, पोल स्ट्रेंथ कहलाती है। जिस फोर्स से वो दूसरे, अगर आप यहाँ पे अनलाइक पोल रखोगे तो वो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, तो वो फोर्स क्या कहलाएगा, पोल स्ट्रेंथ कहलाएगी। Pole strength is denoted by M. Pole strength को हम एम से डिनोट करते हैं। The unit of pole strength is ampere metre और न्यूटन बाई टेस्ला, ठीक है।
पोल स्ट्रेंथ की यूनिट या तो एम्पियर मीटर होती है या फिर न्यूटन बाय टेस्ला होती है। A single magnetic pole never exist. जैसा कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग के अंदर कि मैग्नेट के अंदर सिंगल पोल कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। और जैसा कि आपने वहाँ पे दो चीज़ें, एक चीज़ देखी थी कि आपके पास चार्ज दो होते हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव होता है एक नेगेटिव होता है। उसी प्रकार से यहाँ पे भी आपके पास पोल कितने होते हैं, दो होते हैं, एक आपके पास नॉर्थ पोल होता है एक साउथ पोल होता है। बट वहाँ पे सिंगल चार्ज एग्जिस्ट कर सकता है, बट यहाँ पे आपके पास सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता कभी भी, ठीक है। तो जैसा कि आप पोल स्ट्रेंथ की बात करोगे, पोल स्ट्रेंथ को आप एम से डिनोट करते हो, तो ये जो एम है, ठीक है, ये आपका एक बार पॉजिटिव होता है और एक बार नेगेटिव होता है। पॉजिटिव हम किस पोल के लिए लेते हैं और नेगेटिव हम किस पोल के लिए लेते हैं, ये अभी हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे आगे। Pole strength is a scalar quantity. Pole strength एक स्केलर क्वांटिटी है। क्वांटिटीज दो पड़ी होंगी आपने, वेक्टर और स्केलर। वेक्टर दैट मीन्स सदिश राशि और स्केलर अदिश राशि, सदिश और अदिश राशियों के बारे में। तो आपका जो पोल स्ट्रेंथ है वो स्केलर क्वांटिटी होता है। Pole strength of north and south pole of a magnet is conventionally represented by the plus M and minus M. Plus M हम लेते हैं नॉर्थ पोल के लिए और माइनस एम हम लेते हैं यहाँ पे साउथ पोल के लिए, ठीक है। दोनों पोल को या फिर दोनों पोल की जो स्ट्रेंथ है उसको आप डिनोट करने के लिए यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव साइन का यूज़ करते हो, ठीक है। जैसा कि वहाँ पे आपके पास दो चार्ज होते हैं, उनको आप पॉजिटिवली और नेगेटिव चार्ज के अंदर आपने डिवाइड किया था। वहाँ पे जो आपकी पोल स्ट्रेंथ होती है यहाँ पे उसको आपने रिप्रेजेंट करने के लिए दो साइन लिए, एक पॉजिटिव और negative. That means plus M north pole strength को, नॉर्थ पोल की पोल स्ट्रेंथ को डिनोट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, और माइनस एम साउथ पोल की पोल स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक Magnetism था, ठीक है। और इसको हमने Electricity से या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड से या फिर इलेक्ट्रिक चार्ज से रिलेट करके पूरे को पढ़ा है। अगर आप रिलेट करके पढ़ोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा और जल्दी समझ में आएगा, ठीक है। आगे के भी इसके जो और टॉपिक्स बच गए हैं वो अपन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वो भी हम रिलेट करके पढ़ेंगे, जितना हम रिलेट करके पढ़ेंगे हमको जल्दी समझ में आएगा, ठीक है। Thank you.